मुस्किल इस दुनिया में कुछ भी नहीं फिर भी लोग अपने इरादे तोड़े देते हैं अगर सच्चे दिल से हो चाहत कुछ पाने की तो सितारे भी अपनी जगह छोण देते हैं दोस्तो मैं बाबुराम पटेल आप सबका अपने यूटूब चैनल बायलो जी जोन में आज एक बार फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज का जो हमारा टॉपिक है हम लेकर के आये हैं एनी लीडा फाइलम का महत्पूर्ण जीनस नेरिस अथवा नियन्थिस तो चलिए आज देखा जाए पूरा टोटल जो हम अध्यन करने वाले हैं नेरिस के बारे में चलिए देख लिया जाए देखे सबसे पहले आपको एक बार हम याद दिला दें जो हम लोग फाइलम पढ़ रहे थे एनी लीडा एनी लीडा में हम लोगों को तीन जीनस पढ़ना है एक तो आर्थवर्म हो गया फेरी टीमा पोस्थुमा हो गया दूसरा हो गया लीच इंडियन कैटल लीच हिरुडिनेरिया ग्रजनूलोसा और यह तीसरा है नेरिस नेरिस वाइरिस चलिए देखा जाए सबसे पहले इसक तो चार क्लास है एनी लीडा के अंतरगत ठीक है तो आलिगोट चीटा का जो है आपका केचुवा था ठीक है और हिरुडिनी का जो था हिरुडिनेरिया था और पॉली चीटा का सदस्य है नेरिस है और इसकी फेमिली क्या है भाई नेरिडी और जीनस इसका नेरिस और इसप दूसरा नाम रायग वर्म कहते हैं अथवा इसे दूसरा नाम कलायम वर्म कहते हैं ठीक है क्योंकि यह जो है रेतीली जो भूमी होती है रेतीली भूमे में समुद्र के छिछले जल में पत्थरों के नीचे या रेतीली सुरंगों में यह हते हैं सुरंग अर्थात बरो बिल ब बना लेते हैं और ये कुल मिलाकर देखी अगला पॉइंट किया है कि मैराइन पॉली चीटा होते हैं मैराइन पॉली चीटा और इसके साथ-साथ ये कार्णी वरस होते हैं अर्थात ये मांसा हारी होते हैं ठीक है मांसा हारी होते हैं फ्री लीविंग होते हैं ये अर्थात प समय में यह निकलता है रात इनके समय में चलता है अगर इसके रंग की बात करें तो गुलाबी सा थोड़ा सा होता है और इसकी लगभग जो है इसकी लंबाई 20-40 संटीमीटर सरीर पतला होता है और उपर नीचे कुछ चप्टा तथा असी से दो सो इसमें जो है सेग्मेंट में यह बटा होता है ठीक है और इसमें अगर छोर और असपस्ट जो है सीर्स भी होता है ठीक है चलिए देखा जाए आगे क्या है during the breeding season सबसे ज़्यादा महत्पूर यह पहला ही पॉइंट हमने सामिल किया है इसे आप ध्यान दिजेगा during the breeding season जननकाल के समय में घटना क्या होती है कि the nearest frames जो नेरिस होता है वह तैरनलाइक हो जाता है और actively सक्री हो जाता है और बिकम्स हेटरो नेरिस उस समय यह जो नेरिस के वस्था है वह हेटरो नेरिस में बरदल जाती है अर्थात नेरिस तब हेटरो नेरिस कहलाता है कब कहलाता है जब इसमें जनन की छमता जाती है जनन काल के समय जनन करने का इसमें मौसम उत्पन्न हो जाता है उस समय इसे क पतला इसकी बोड़ी का इसी होती है टेपरिंग मतलब यह टेप तरह फीता समझते हैं चप्टा उसकी तरह होता है posteriorly and slightly और पीछे जो है slightly मतलब थोड़ा सा डार्सो वेंटरली फ्लाटिंड होता है चप्टा होता है ठीक है तो यह नेरिस और इसमें हम आपको बता दे जो इस this is metamerically segmented और इसमें जो है इसका भी सरीर segments में खंड में बता होता है ठीक है खंड में metamere में इसका सरीर बता होता है और इसकी जो body होती है इसका जो सरीर होता है वह कितने segments में 80-200 segments में इसका सरीर बता होता है 80-200 खंड इसके सरीर में पाय जाते हैं और इसकी पूरी जो सरीर होती है तीन भाग में बटी होती है पहला भाग है हेड पहला भाग है दूसरा मद्ध का होता है ट्रंक और नीचे का जो टेल होता है उसे पाजीडियम कहते है ठीक है पाजीडियम तो हेड ट्रंक पाजीडियम हेड ट्रंक पाजीडियम तीन भाग में इसका सरीर बटा होता है 60 cm तक ठीक है अब इसके सनचना की अगर हम बात करें तो देखे इसकी सनचना क्या है कैसी है सनचना के बारे में भी आप देख लिजे इसकी सनचना यह इसकी सनचना है ठीक है अब इसकी सनचना में आप देख पा रहे हैं कि बिल्कुल इसका सरीर जो है बिल्कुल खंड में ब अब इस तीन भाग में बटा होता है ट्रंक और पाइजिडियम तो इसका यह जो भाग है पूरा का पूरा यह हेड कहलाता है अब बाकि इसका जो है यह एनस वाला भाग जो है पाइजिडियम कहलाता है अब बाकि जो सेस भाग है पूरा बीच का यह मिडिल पार्ड देख रह तो two pairs का मतलब four eye है, इसमें चार आख है, ठीक है, और इसमें सबसे सीर्स पर देख रहे हैं, आप tentacles हैं, जो संबेदी अंग की तरह कार करता है, tentacles के संख्या एक pair है, एक जोड़ी है tentacles, और उसके just tentacles के नीचे आप देख रहे हैं, proistomial pulp भी है, proistomium pulp हैं, दो हैं, एक जोड आप देख रहे हैं, कि यह है peristomial ciri, peristomial ciri है, यह देख रहे हैPlease wow प्रोistomium है और इसमें पहला खंड उसे कहते हैं, अर इसका जो सरीर होता है मैंने बता दिया कि segmented होता है और इसके यहाँ tail region में सबसे नीचे क्या होता है, और इसके जस्ट ऊपर का जो segment होता है वह कला था anal segment anal segment जिसमें anal उपस्थित होता है और इसमें भी आप देख रहे हैं वहां तो हो गया peristomial ciri, आप यहाँ पर जो एनस की तरफ है उसे कहते हम anal ciri ठीक है, anal ciri है इसमें सबसे नीचे anal ciriae इसमें उपस्तित होती है और इसके साथ साथ आप देखिए इसमें जो गमनांग होता है गमनांग lokomotory organs होता है तो इसमें आप देख रहे हैं कि पैरापोडिया ये देखी हम आपको उदादे जो ऐसी सनचना है इसके सरीन में ये होती है पैरापोडिया पेरापोडियाग बाद इसमें जो निकली होती है सनचना ऐसे ये कहलाती है CT, ये क्या कहलाती है दोस्त ये CT है बाकी CT कहां से जूड़ी है पेरापोडिया से, तो पेरापोडिया और CT एंदोनों इसके ये गमनांग होते हैं, बाकी इसका आप समझ रहे हैं कि ये body segment है जो इस अवस्था होती है आप नेरिस जब नेरिस में लैंगिक रूप से परिपक कवस्था जाती है तो अब इसे हेट्रो नेरिस कहते हैं अर्थात जब यह इसमें परिपक कवस्था नहीं है और दूसरा जो है सक्षम नहीं कि दूसरा नेरिस डेवलप करें तब यह नेरिस कहलाता ह जब इसमें छमता जाती, मैचूर हो जाता है, परिपक हो जाता है, तब इसे हेट्रो नेरिस कहते हैं, posterior half जो इसका आधा नीचे का भाग होता है इसके सरीर के आधा नीचे का भाग होता है वह mature जब होता है sexual रूप से यानि sexual reason बना लेता है तब उस खंड को कहते हैं epitok यह सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण प्रस्न है epitok ठीक है दो सब्द है एक है epitok और दूसरा सब्द है a talk तो epitok क्या है epitok दोस्त यह समझे कि posterior half पार्ट है posterior जो नीचे का भाग है posterior पीछे का है और यह mature होता है sexually region बनाता है मैचोर होगा सेक्सूली रीजन बनाता है इसे कहते है ईपी टोक और जो एंटीरियर एसेक्सूल रीजन होता है इसे कहते हैं एटोक अब समझे इस बात को मैं पूरा बिस्तार से आपको समझाता हूँ ठीक है देखे कैसे इसको थोड़ा सा ध्यान दिजिए यहाँ पर कैसे इ मैचोर हो जाता है जब 이 मैचोर हो जाता है इसमें स्कंड आ जाता है कौन सा खंड आ जाता है बिलकूल सेक्सूल रीजन का से तो इसका जो आधा भाग है उपर का इंटीरियर जो भाग है यह इंटीरियर भाग है यह नान सेक्सुल रीजन होता है तो जो नान सेक्सुल रीजन होता है इसे कहते हैं एटोक अर्थात आप कह सकते हैं ए से एंटीरियर ए से एंटीरियर और ए से एसेक्सुल और ए से एटोक तो interior भाग जो होता है जो sexually reason होता है उसे atok कहते है आप ऐसा समझेए एसे interior एसे sexually एसे atok तो यह उपर का जो भाग होता है एंटिरियर भाग वो atok कहलाता है ठीक है non-sexual होता है अब यहाँ पर जो नीचे का जो भाग होता है देखे नीचे के भाग में हम आपको बदा दें कि इसमें जो peripodia होते हैं ठोड़ाँस लार्ज हो जाते हैं यह बात जरू ध्यान रखियेगा यह question पूंछा भी गया है कई बार जो नीचे के पैरा'veinder होते हैं यह कैसे यह और नीचे का भावग गया, इपी टोक, और जब नेरिस में यह दो खंडा आ जाता है, एटोक और इपी टोक तब उससे कहते हैं हेट्रो नेरिस, हेट्रो मतलब भिन्न, दो प्रकार का इसमें सिस्टम हो जाता है, ए टोक और इपी टोक, ए टोक और इपी टोक, और इसमें देखिए ध्यान दिजिएगा, कि इसमें जो आख होती है, जो आई होती है, वह होती है, दो पेर, इसमें दो पेर का मतलब कितनी आख होती है, चार आख होती है, ठीक है, और यह किसका काम करती है, फोटो रिसेप्टर इसकी जो आखोटी है डेखी दोस्त आपको पड़िने के लिए थोड़ा सा जुनून आपके अंदर होना चाहिए और जुनून रखना पड़ेगा नहीं तो अगर थोड़ा सा इधर उधर छक्र में पड़े आप तो फिर दोखिए तयार नहीं हो पाएगा ठीक है जैसे कहा गया है कि जीतूंगा मैं यह खुद से वादा करो, जीतूंगा मैं यह खुद से वादा करो, जितना सोचते हो कोशिस उससे ज्यादा करो, तक दीर भी रूठे पर हिम्मत ना तूटे, मजबूत इतना अपना इरादा करो, तो दोस्त हम आपको बता दें, अपने इर इसे आप ध्यान रखिएगा इसकी जो बीच वाला भाग होता है उसे ट्रंक कहते हैं क्या कहते हैं तो इसकी क्याब इसे बशेशता है each segment with a pair of parapodia, इसके प्रतेख खंड में एक जोड़ी क्या उपस्थित होता है parapodia ठीक है प्रतेख खंड में ट्रंक के प्रतेख खंड में एक जोड़ी parapodia उपस्थित होता है ठीक है, अब यहाँ बात करें हम यह देखे, हेट्रोनेरिस की जो कंडिशन है तो लारजार इसमेरे ऑगा फिसमेरे पहते ए लिर बा।र फूछा गए तो पीमे पहते हैं में. लिड़ा में हमने बताया कि कुछ जो है जीनस ट्रोकोफोल लारवा उसमें पाए जाता है जब कि केचुगा आपने पढ़ा और हिरुडेनेरिया पढ़ा तो उसमें ट्रोकोफोल लारवा नहीं था अब यह बचा यह कही नेरिस तो इसमें होता है ट्रोकोफोल लारवा वीच खास बात क्या है जो question पूछा है कि trochopho larva of nyanthis neres का जो trochopho larva होता है is characterized by both apical and horizontal row of celia ठीक है जो trochopho larva होता है मुख character इसका क्या होता है कि both है मैंनि दोनों से रो पर apical और horizontal यानि apical और horizontal row दोनों इसमें celia पा जाता है मतलब इस तरीके से अगर इसमें oval shaped ऐसा है तो इसमें celia इधर भी होंगे यानि और इधर भी होंगे ठीक है दोनों ये उपर भी होगा और नीचे भी होगा celia apical और horizontal दोनों रो में होते हैं ठीक है इसका ये characteristic feature है ठीक है trochopho larva को तो ये अभी भी ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा बार आता है one pair large neferidia इसमें एक जोड़ी जो है large neferidia पाए जाते हैं in each segment प्रते एक खंड में for excretion जो जिसका काम क्या होता है भाई excretion होता है ठीक है लेकिन आप लोग वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा share करें और like करना ना भूलें और हो सके तो channel को जो लोग subscribe नहीं कियें channel को भी subscribe कर लिजे चलिए आज की class में बस यहीं तक ओके thank you